गुट इवनिंग लॉस्ट आप सब अच्छे होंगे पीविस टेन पे हम लोग ने मॉडल सिस्टार्ट किये थे सबसे पहले हम लोग ने देखा था जे जे तॉंसन का वाटर मिलन मॉडल देन हम लोग ने देखा रदरफोर्ट मॉडल सोलर सेस्टम मॉडल कि दिर इस अ नुटियस एन अरॉंद अरॉंड दे कल दूए जयसे संगे आरॉंड प्लैने प्लैनिट मॉफ करते हैं उसी तरीके से उन ने बता है कि अल्द चार्ज न मास से संसंट्रेट इन वहरी टाइन नीउकलियर क् इसमें Maxwell Electrodynamics के अगेंस एक बात थी तो कि according to Maxwell Electrodynamics कि when a charged particle move then continuously emit their energy तो electronic charge particle है और वो continuously move कर रहा है अगर वो energy release कर रहा है तो हम लोग ने पिछले एक slide में देखा था कि अपनी energy lose करता हुआ finally वो nucleus में drop हो जाएगा और वो वहाँ पे vanish हो जाएगा तो ऐसा तो आज तक मिला नहीं कि आपके दादा जी की कार अप छोटी सी हो चुकी है उसके atom मर गए ये possible नहीं है तो possible फिर क्या है सीधे आप लोग में आजाता है ये bore atomic model बट हम यहाँ पे bore atomic model से पहले कुछ आप से बात करना चाहते हैं quantum theory के respect में कि ये यहाँ पे अभी तक classical science थी bore से पहले पूरी classical science थी जो physics में जो आप लोग पड़ते हैं कि ये gravity है और ये है वो ये सारी बाते चल लए दे exactly हुआ क्या plank का शायद आपने नाम सुना हो Maxwell plank का इसमें नहीं है क्योंकि ये आपकी ये भी pre foundation की slide है इसमें वो part included अभी नहीं है जो आप class 11 के section है उनमें उनके syllabus का part है इसलिए वहाँ पे हम लोग इसको discuss करते हैं plank तो ज़रा सहम पहले plank के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं पहले इसी पे ही discuss कर लेते हैं देखी max plank ने एक black body radiation के उपर बात कर रहे थे black body radiation पे बात चल लेती इसी का ही bottom यूज़ कर ले रहे इसी पे max plank max max plank black body radiation के बारे में डिसकस कर रहे थे black body radiation अब black body radiation होता क्या है तो इन्होंने क्या किया कि एक एक ऐसी body ली इस body की अंदरूनी जो surface थी इस पे पूरा काजल लगा दिया देखी नैचुरल जितने भी black substance होते हैं उन में से काजल को सबसे जादा black माना जाता है कृष्णा हिंदी में टर्म यूज़ करते हैं कृष्णा हम लोग कृष्ण भगवान के लिए भी टर्म यूज़ करते हैं और कृष्ण भगवान के लिए जो बहुत सारी philosophy बताई गई है वो कहीं न कहीं इस black body radiation और quantum theory से भी कहीं न कहीं correlate करते हैं कभी उस पर discussion होगा या जो मेरे class attend कर चुके हैं उसके उपर कि what is the relation between Krishna and black body radiation तो उनको पता होगा जिन लोग ने मेरे class attend करी होगी ब्लैक कलर की एक बड़ी खास बात होती है ये सबसे अच्छा absorber होता है और सबसे अच्छा emitter भी होता है ये सब energy को maximum energy अपने अंदर absorb पड़ता है हाँ ये बात है कि 100% अगर कोई black body है तो वो केवल black hole है बाकी अगर आप काजल की बात करते हैं तो ये करीब 96% good absorber होता है बाकी अभी सुनाए कि कोई synthetic compound भी है जो करीब 99% absorber है बट हमें उसके बारे में जानकारी बस इतनी है कि कोई अभी synthesized compound है अब देखी इसको क्या करते हैं हल्का सक curved बनाते हैं जैसे घड़ा ले लिया घड़े के अंदर काजल लगा दिया और इसमें थोड़ी सी एक Slant Line यहां से इधर टक्राई फिर यहां टक्राई इधर टक्राए इधर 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 टक्राते वे फिर यह बाहर निकली तो कई बार टक्राती है हर बार उसका 96% absorb हो जाता होगा हर बार उसका 96 absorb होते होते लगबग लगबग ये approx 99.999% absorb हो जाती है इस तरीगे से एक पहले absorb किया जाता है और फिर इसको पहले गरम करने के बाद इसको छोड़ देते हैं emission के लिए अब ये अपनी energy को emit करती है पहले energy देते हैं फिर ये energy जो इसने absorb करी है इसको emit करने के लिए छोड़ देते हैं ये black body radiation experiment था Max Planck एक research scholar थे इन्होंने अपनी एक research करी black body radiation पे black body radiation आप घर पे बना सकते हैं black body एक आजकल तो market में जाते हैं वो छुटी छुटी जी घड़ा मिलता है मिट्टी वाला उसके अंदर पूरा आप काजल लगा दीजे और एक जगा से उसके एक incident light आए अंदर टकराएगी और उसका कुछ temperature पहले ले लिया जाता है बाद में आजकल तो maximum energy absorb करेगा पेशर कूकर पतीली का बेस अगर काला है तो जादा अच्छा पहले आप देखते बड़े चमकते भी आते थे आजकल मार्केट में जाईए तमामों कमपनिया Hawkins Prestige इसके जो कूकर का बेस देखी वो ब्लैक कलर का करके देते हैं उसके पीछे भी रीजन यही है और जो पहले टेलवीजन होते थे उनकी जो cabinet उनकी स्क्रीन के किनारे किनारे ब्लैक कलर बनाया जाता था ताकि जो extra radiation है वो चार दो से ब्लैक करी गई है वो इसलिए extra radiation देखी इसकी भी boundary अंदर से ब्लैक रखी जाती है उपर से बले खुबसूरत बनाने के लिए कैसा देखा लेकिन इसके अंदर अंदर यह ब्लैक रखा जाता है ताकि अब्सॉर्ब कर ले यह इसी experiment पे वो अपना काम कर रहे थे इन्हों ने एक चीज़ देखी बार बार जो भी यह एब्सॉर्ब करते थे emission हो रहा था जब emission हो रहा था इस emission में कि जो energy emit हो रही थी उसमें उसकी frequency से directly relation था जितनी energy यह emit कर रहा था उससे जो emission हो रहा था उसकी frequency यह क्या है energy और यह क्या है frequency जो emission हो रहा था जैसे एब्सॉर्ब परी लाइट और एब्सॉर्ब करने बाद जो energy release करी जो energy release कर रहा था energy जो release हो रही थी और जो wave जा रही थी जो electromagnetic wave जा रही थी इसकी जो frequency थी वो दोनों directly proportion थी और इन्होंने अपने एक experiment को उठाया और पूरा का पूरा experiment इन्होंने उनको क्या नाम था Nobel Prize मिला था photo electrical के लिए इनको बाल खड़े खड़े थे Einstein को अपने experiment इन्होंने भेजा कि सर देखी ये मेरे experiment में एक ये बार बार ये relation आ रही है Einstein ने एक चीज और देखी जितना emission था उसको जब उससे emit होने वाले radiation की frequency से divide किया तो हर बार एक खास number आ रहा था और ये number था 6.626 into 10 to the power minus 34 और इस number को उन्होंने बार में बोल दिया कि ये plank constant है plank constant का नाम दे दिया गया है small h से denote करते हैं और finally फिर एक equation आई e is equal to h new ये बहुत गजब की equation थी जो लोग नहीं जानते हैं उनके लिए ठीक है लिखा हो गई e is equal to h नहीं हमसे क्या लेना देना लेकिन जो science student है वो उनके लिए ये quantum का पहला step था कि जब भी कोई energy निकलेगी वो एक bundle के form में निकलेगी और उस bundle में energy का जो bundle होगा उसकी जो energy होगी वो h और new के बराबर होगी अपना सुबा सुबा बाहर खड़े हो गए sunlight आ रही थी sunlight से जो frequency मिल रही है उसमें से उसमें खैला कि mixture of frequencies होगी उसमें से कोई एक light के photon की frequency हमें पता चल जा है उसकी frequency को इस plank constant से बस आप multiply कर दीजे इनका आप multiply कर देंगे जितनी energy होगी आपको पता चल लिया कि एक photon से कितनी energy आ रही है यहाँ से पहली बार quantum के बारे में पता चला क्वांटम को बहुत से लोगों ने बड़ा डरा दिया बच्चों को कहीं पढ़ना लें और या पता नहीं क्या सोच लिया कि बहुत complicated भाई साब बहुत complicated कुछ भी नहीं है बहुत simple सी एक बात हम समझाते है प्लैंग क्वांटम का मतलब होता है energy का packet आप बजार गयें चिप्स खरीदें खरीदें ना पांच रुपए का चिप्स का packet आता है अब कोई उस company का मा लिजे कि आपने अंकल चिप्स ले लिया पांच रुपए का उसका वोई green वाला जो नहीं आता है अब उसमें से आप कोई भी packet उठा लिए पांच रुपए का उसमें उतनी ही चिप्स मिलेगी दस रुपए का एक लेंगे या फिर एक 20 रुपए का होता है पचास रुपए का होता है अब जो पचास रुपए का होगा उसमें उतनी ही चिप्स मिलेगी दस रुपए में उतनी ही मिलेगी पांच रुपए में उतनी ही मिलेगी जितनी आप एक पैकेट में एक खास जिसे पाँच उर्पए का पैकेट है उतमे एक definite amount आप चिप्स होगी दस उर्पए के पैकेट में एक definite amount होगी यहाँ पर मास की बात थी अगर एनर्जी एक definite amount के bundles में हो इसको बोलते हैं quantum तो what is the quantum quantum आइंस्टीन ने ये बताया कि एनर्जी एवे ही नहीं मूफ कर रही है कि जहां से मन उठाया चल दी कि थोड़ी से ओल ले लो थोड़ी नहीं एनर्जी हमेशा बंडल में चलती है जैसे कि मा लिजे आज गलती से आपने का चलो आज पापा हम नहा लेते हैं नहाने के लिए अब आपके पास option है कि एक रुपए का सेशे है या आप एक रुपए के दो ले लिजे चार ले लिजे पांच ले लिजे लेकिन हर में उतना ही amount मिलेगा या दो दो रुपए के पांच ले लिजे या 5-5 रुपए के 2 ले लिए, 10 रुपए का सीधा 1 ले लिजे, ठीक, जो भी आपकी requirement है, आप ले लेंगे, इसी तरह की चिप्स खाना है, तो एक definite amount में आप ले रहे हैं, कभी भी जैसे, जैसे market में आप आज कल पहले क्या था, आटा लेने गए हम लोग, पहले हम दूद का example बच्पन में हमने बता ना कि बहुत, लोवर मेडल क्लास से गरीबी वाली दुनिया थी इपनी, तो दूद लेने जाते थे, वो बाल्टी वाल्टी का चलन था, भी भी कुछ लोग को देखा, हमने कभी कभी, शाम का वक्त हुआ जाओ घर के लिए दूद लेका है, दूद एड कर दिया, ये पहले पॉसिबल था, अब इसी चीज़ को सोचिए कि आप, अब इसी चीज़ को आप सोचिए कि ये कोई अपना मुबाइल दिखा रहा है, चलिए रनवीर साहब आप कुछ बताना चाह रहे होंगे, लेकिन हमें सुनाई नहीं दे रहा है, अभी मेरे ही स कोचिए आज कल की दुनिया में, जहां पे पैकेट के तरीके से मिलता है, आध्या अधा लीटर के ऐखेट, या एक लीटर के पैकेट, या आप तो दो लीटर के पैकेट भी दे इतना बड़ा सा पैकेट था, अब उसके पास गया, आपने उससे एक लीटर दू लिया, उसन तो नहीं दे पाएगा अगर या उससे छोटा है तो फिर वाला पाउच देगा वो थोड़ा सा अलग से इसे नहीं बल टपका दिया उसने या जैसे हम लोग पहले आटा डाल चाहूं लेने जाते थे तो वो अपने एक क्लोस ने तौला फिर देखा थोड़ा सा लेके उसने थ से दो किलो लोगे एक किलो दस गिराम या एक किलो बीस गिराम नहीं ले सकते दिस इस जा क्वांटम जो मॉल में जाके आप समान खरीब के पैकिट में लेके आ रहे हैं ये क्वांटम में आप मास ले रहे हैं एक डैफनेट अमाउंट है उसी के मल्टिपल में आप ले सकते हैं थोड़ा जादा थोड़ा कम आप नहीं ले सकते बस यही है quantum quantum क्या है a definite amount of energy bundles are known as quantum लिख लीजे quantum क्या है definite amount energy bundles are known as quantum and how many energy are involved with the single quantum quantum h new अब तुम कोगे क्या सर सारे quantum बराबर होते नहीं सहब frequency बदलते जाईए बढ़ाते जाईए quantum की energy बढ़ती चली जाएगी मतलब अगर आप पे एक UV light डाली जा रही है और आप पे एक IR इंफ्रारेट डाली जा रही है तो आपको पता UV की frequency जादा होती है frequency बढ़ा दोगे UV से जो photon आपके पढ़ रहा होगा उसकी energy जादा होगी जो IR से पढ़ रहा होगा उसकी frequency कम है उसमें energy कम आएगी मेरे खाल में तुम्हें समझ में आ गया होगा कि लोग क्यों कहते हैं कि infrared और अल्ट्रा वाइलेट में अल्ट्रा वाइलेट बड़ी खतरनाक होती है जादा दे रहेंगे तो आपका DNA तक चेंज कर सकती है साथ पुस्ते त्यड़ी मेड़ी हो सकती है अगर X-ray के exposure में डाला क्यों क्यों कि उनकी frequency बहुत जादा होती है गेटिंग इंफ्रारेड गरम महसूस होता है क्यों क्योंकि उसकी वेवलेंद आपके मॉलिक्यूलों के पैरलल आके रैजोनेट करा सकती है इसलिए हो सकती है अला कि वो microwave में ज्यादा suitable condition है अब फिलाल हम physics में इंटर कर जाएंगे इसलिए हम यहाँ पर रोक ले रहे है अपनी बात को बस मेरा इतना कहना थे कि definite amount of energy bundle is known as quantum यहाँ से पहली बार quantum theory आई अब इस ही quantum theory का use किया नील बोर ने बात समझेगा जो modern atomic structure पढ़ रहे हैं उसमें भी Einstein का रोल है उसमें भी Max Planck का रोल है उसमें केवल नील बोर का रोल नहीं है क्योंकि बहुत बड़ा एक lag आ गया था अब इसके आगे बड़ी नहीं पा रहे थे explain ही नहीं कर पा रहे थे यहाँ पे फिर नील बोर ने इसी quantum theory को लिया उन्होंने का कि electron ये move कर रहा है ये electromagnetic radiation Maxwell के हिसाब से तभी कर सकता जब ये definite amount of energy निकाले ये थोड़ी थोड़ी सी नहीं निकाल सकता मेरी बात clear है जो भी यहाँ पे तुम लोग तो यहाँ सामने हो समझ में आगे ना बात अब देखी यही चीज उठा के इन्होंने use कर ली ये नील बोर हलाकि ये physics के scientist थे professor थे college में अपने पढ़ाते थे इन्होंने क्या क्वांटम theory को use किया इन्होंने किसको use किया quantum theory को use किया तो नील बोर का atomic model was based upon quantum theory और according to this model electron देखी इन्होंने शुरुवाती बात भी वही करी जो रदर होड ने बोली थी all the positive charge and mass is concentrated in very tiny nucleus क्या बोला इन्होंने all the positive charge and mass is concentrated in very tiny nucleus and electron are moving around the positively charged nucleus in कहां पर definite, stable, non-radiating, fixed, orbital ये बहुत important term है सारे terms का एक एक meaning है क्या बोला negatively charged electron are moving around the nucleus in कहां पर? in fixed, stable, stationary, non-radiating orbitals एक खास orbital हैं उन्हीं में ही electron move करते हैं ऐसा नहीं कि कहीं पर भी move कर रहे हैं पहली road पर move करेगा या दूसरी पर करेगा या तीसरी पर करेगा अभी अगले में हम लोग देखते हैं slide पर कुछ बाद लिखी है यहां पर, postulate किया only certain special orbital अब जहां पर कुछ लोग सोच रहे होंगे कि सर यह special orbital की और quantum theory से आपस में क्या relation है basically special orbital है तो उसकी एक खास energy होगी, उसकी एक definite energy होगी और हर definite energy का मतलब क्या होता है? h new मिला कुछ कुछ relation? अब भी आगे चलेंगे तो और सब बाते नजर आएंगे हम लोग को तो क्या लिखा है? only certain special orbitals called discrete orbital of electrons are allowed inside the atom कुछ खास certain stable orbital हैं जिसमें atom में electron move करते हैं while revolving in their discrete orbital, the electron do not radiate अभी हमने एक term बोला था non-radiating orbital क्या बोला था? non-radiating orbital इसको अगले डाइग्राम से समझते हैं कि अगर ये nucleus है ये आपका nucleus है तो nucleus के around कुछ fixed stable orbital या तो electron tele shell में move करेगा या दूसरे में या तीसरे में या चौथे में जब किसी एक shell में move कर रहा होगा तो ना वो energy absorb करेगा ना energy evolve करेगा जब वो बाहर से अंदर आएगा तो कुछ definite amount of energy निकालेगा और वो कितनी energy होगी एक definite होगी h new के बराबर होगी और यही energy आपने अगर इस electron को दे दी तो अंदर से ये electron बाहर जंप करके आ जाएगा इसके लिए आपको एक definite amount of energy देना पड़ेगी when a fixed amount of energy is given to the electron then electron move from inner shell to outer shell and when electron move from outer shell to inner shell it evolve a definite amount of energy हम अपनी बात को clear कर पा रहें आप से क्या क्या बात हैं कोई बहुत परिशानी बहुत simple way में समझते हैं क्या बोला एक बार सब लोग अपने जहां बैठे हैं वहाँ आप एक बार उसको recall करिए पहला तो इन्होंने बोर का ही statement यूज़ के लिए all the positive charge and mass is concentrated in a very tiny nucleus point number one दूसरा negatively charged electron are moving around the nucleus moving around the nucleus in certain fixed stable orbital when electron move within a shell neither it absorb energy not it evolve energy जब ये किसी fixed shell में move करते हैं तो ना ही energy absorb करते हैं ना energy ये evolve कर रहे होते हैं when a move within a fixed orbital फिर है when electron move from outer shell to inner shell देकि बाहर चे अंदर की तरफी arrow बना हुआ है when electron move from outer shell to inner shell it evolve a definite amount of energy क्योंकि बाहर की energy ज़ादा है जैसे ये E4 है और ये अंदर है E3 तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि E4 जो है वो ज़ादा है E3 से बाहर की energy ज़ादा है अंदर की energy कम है तो जब बाहर से electron अंदर आएगा तो एक definite amount of energy release करेगा और जब electron माली जी अंदर ये को electron है इसको आप एक definite amount of energy देंगे ये अंदर से jump करके बाहर आ जाएगा ये अंदर से jump करके electron बाहर आ जाएगा जब एक definite amount of energy इसको दिया जाएगा Got it? कोई confusion तो नहीं है? यहाँ पर इसी इसी लिए सब की energy क्या है? quantized energy है कैसी energy है? quantized energy है इसके लिए एक बड़ी उच्छी सी book है book तो मिलना अब लोग के लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा आप net पर YouTube पे जाएं और महाँ पे quantum energy के उपर quantum energy and board concept पे आप कुछ lecture देखेगा कुछ animated lecture हैं MIT के प्रोफेसर उनका नाम हम भूलें बहुत अच्छा उन्होंने इस चीज़ को explain किया है आप चाहें तो एक बार महाँ पर देख सकते हैं बड़े इंफॉर्मेटिव है वह बिसिकली इन्होंने पहली बार energy level system दिया और इन्होंने का कि जैसे यहां पर energy और यहां energy किसी शेल में दो जगा पर यह किसी शेल में यह वह वह आप्शुन के पास यह और सब्सक्राइब यह और सब्सक्राइब यह अब देखिए यह होता है ठीक से पता नहीं है है पता नहीं कर क्या रहे हों क्या रहा है इसमें तो किसी एक शेल में energy और फिक्स होगी नेक्स यह सोलर सिस्टम आगया यह कुछ पुरानी बाते हैं कि यह अपना वह रदर फोर्ड मॉडल के बारे में यहां पर दिया था लेकिन यहां पर तो इक ग्रैविटी की वज़े से तो एलेक्ट्रॉन मूव करते हैं इनको ना इनर्जी अब्सॉर्ब कर रहे हैं एक्टम्स में यह कैसे पॉसिबिल है अब देखिए यहां पर पैन ही नहीं काम कर पा रहा है मेरा पर यहां यह बताई सर इस पर पैन कहां से टेश हो कि आएगा अब आगी आगए तहां चला गया थे यह बात कर रहे थे सोलर सिस्टम की रधर फोर्ड मॉडल था रधर फोर्ड ने इस वलर सिस्टम से कमपेर किया लेकिन यहां पर ग्रैविटी से मैंस के सुस्टम रहे ठी हैं किसी एक चलम मैं मैं उनक्राण घ्रम कितने अलेक्त्राण पॉसिवیल है क्यरिक्सिद उ खिया गौन कितने पॉसिबिल है कोई बता सकता है पहले में तो दो एलेक्टरॉन हो गए इसके लिए को फॉर्मूला था दूसरे में आड़ थे टू एन इस्क्वाइर टू एन इस्क्वाइर मैक्जिमम नंबर ओफ एलेक्टरॉन इन एनी शेल और टू एन इस्क्वाइर यहाँ पे एन क्या है नंबर ओफ शेल अगर एन वन है तो मैक्जिमम एलेक्टरॉन टू वन इस्क्वाइर कितना होगा टू अगर एन की वैलू यहाँ पे टू रख दो तो फॉर इंटू तू मीन्स एट तीसरा शेल है तीसरे शेल में कितने एलेक्टरॉन होगे 9 इंटू 18 अब ऐसे ही करते जाईएगा फिर चौते शेल में कितना आएगा 4, 16, 32 and so on लेकिन हाँ एक बात बोली कि आउटर मोस्ट शेल है अगर ये आउटर है तो पहले शेल में केवल N1 है तो इसमें केवल दो इलेक्टरॉन होते हैं इसको डूपलेड बोलते हैं और अगर दूसरा शेल है N2 onward है अगर शेल दूसरा है या उससे जादा है बट ये आउटर है तो मेक्जिमम एलेक्टरॉन कितने होंगे 8 होते हैं इसको ओक्टेट बोलते हैं ओक्टेट यहीं से हम लोग एलेक्टरॉनिक कॉन्फिग्रेशन निकालना सिखते हैं कलर बदल दिया जाए कुछ कुछ एलेक्टरॉन कुछ एटम लेते हैं और उनके कॉन्फिग्रेशन लिखते हैं जैसे किसका किसका ले ली जाए कार्बन का ले लिया जाए चलिए कार्बन का लेते हैं 6 और क्लोरीन का लेते हैं 17 और किसका ले लेजाए और बताएं कैल्शियम ले लेते हैं 20 सोडियम 11 क्या होगा 2,4 17 का क्या होगा 2,8,7 इसमें क्या होगा 2,8,8,2 ये पहला शेल है पहले शेल को K बोला था दूसरे शेल को L तीसरे शेल को M चौते शेल को N फिर 11 था इसमें क्या हो जाएगा 2,8,1 वैसे एक बड़ी खास बात यहां से और पता चलने लग गई कि आउटर मोस्ट शेल और इनकी वैलेंसी में कोई रिलेशन सा नजर आने लग गया है क्या रिलेशन है अभी हम लोग आगे चलेंगे यह फिर से वही आगया जेम्स एडविक ने जो आपके न्यूट्राण डिस्कवर किये थे यह एक assumption है कि कितना छोटा electron हो सकता है कितने छोटे atoms हो सकते हैं यह उनके बारे में कुछ बाते हैं यह पता निए यह size का एक ratio दे रखा हुआ है यहाँ पर बात आई दरा सा radius के लिए कि radius क्योंकि आपको अब यहाँ पर यह पता चल गया था कि किसी में energy कितनी होती है energy से फिर radius में relation भी आ सकते थे हमने यहाँ पर एक example लिया केवल hydrogen atom के बारे में कि hydrogen atom का radius यहाँ पर आपके सामने लिखा है 5 x 10 to the power minus 11 जो कि 0.05 nanometer के near about है radius को कैसे मतलब अब पहले तो सोचना पड़ेगा कि hydrogen का किस चीज से हमने नापा होगा क्या इतनी बड़ी हमारे पास कोई scale possible है कि जिसको हम लगा के इसको नाप सकते थे नाप सकते थे ना इसके लिए तो हमें कुछ concept की ही जरूरत पड़ी होगी yes or no हाँ तो यह हम लोग यहाँ तक पहुचे कहां से कोई इसके बारे में कुछ बता सकता है चलिए यहां तक पहुचने से पहले यहां से हमारा start हो जाता है एक बारा सब्सक्राइब का पाट स्टार्ट करते हैं तो कुछ एड़वांस बाते हैं जो आपको क्लास 11 में आएंगे या जब हम लोग आपका इसकूल लेविल पर कम्प्लेट करने के बादे हम लुग रिवीजन सटार्ट करते हैं तब उसमें कुछ बाते add कर देंगे कि आप किसी atom की radius कहां से define कर सकते हैं, आप जो electron move कर रहा है उसकी velocity कैसे define कर सकते हैं, उस electron के संग कितनी energy involved है उसको भी हम लोग define कर सकते हैं, यह interesting part है, 11th की अगर किसी के पास book है तो उसमें देख सकते हैं, ऐसा नहीं कि कोई हम लोग बहु यहां तक पहुचने से पहले कुछ और बाते आपके संग पहले शेयर करना चाहते हैं, तब हम लोग इसकी तरफ move करेंगे, यह basically हमारा एक futuristic step है कि आगे चल कि हम लोग यहां तक कैसे पहुच सकते हैं, एक आपने formula पढ़ा होगा, Einstein का e is equal to mc square, यहां पे m क्या है, mass, और c क्या है, speed of light, आज आपने quantum theory का एक formula और पढ़ा e is equal to h new, क्या हम इन दोनों को आपस में correlate कर सकते हैं, आप यहां पे mc square is equal to h new बोल सकते हैं, अच्छा, कुछ और change करते हैं, new की जगा पे c by lambda use कर सकते हैं, wave equation होती न, frequency is equal to velocity upon wavelength, यहां पे c by lambda use किया जा सकता है, new की जगा, new यह frequency है, no, क्यों नहीं use कर सकते हैं, यह तो physics में पढ़ाया गया है आपको, कि frequency is equal to velocity upon wavelength पढ़ाया गया है कि नहीं पढ़ाया गया है, तो mc square is equal to h c by lambda velocity upon wavelength, c और c गया है इदर से, क्या हो जाएगा, lambda wavelength is equal to h upon mc, c क्या है, velocity है, तो velocity को आप चाहो तो इसको v से भी c को v से replace कर सकते हो, यह velocity of light है, अगर किसी particle के लिए बात करो, लेकिन शर्त यह कि उसकी speed बहुत high होनी चाहिए, तो lambda is equal to h upon mv, mv को आप momentum बोल सकते हो, momentum, इसको बोला जाता है, D-Brogly wave equation, this is called D-Brogly wave equation, basically, इस formula के बाद, हमको यह confirm हो गया, कि जब कोई electron move कर रहा है, तो यह dual nature शो करता है, यहां से particle के dual nature के बारे में पता चला, कि when a small particle move with a very high speed, then it show dual nature particle as well as wave, mv, momentum into velocity, यह इसका particle nature हो रहा है, और जब यह particle move कर रहा है, तो उसकी कुछ wavelength है, wavelength है तो frequency है, frequency है, यानि wave है, मतलब कि अगर कोई बहुत high speed से, कोई photon entry करता है, तो photon की जाहिए से बात, speed हाई होती है, या कोई भी particle को आप बहुत high speed से move करा दें, मतलब वो light की speed के respect में अगर है, कि light की speed का 1 by 100, 1 by 1000, 1 by 10, light के बराबर भी नहीं है माली जी, इतना भी कम है, तो वो सीधा move नहीं कर रहा होगा, वो एक wave nature को represent कर रहा होगा, तो particle as well as light को, as well as frequency को represent करता है, वेन चार्ज, वेन पार्टिकल move with very high speed, देन इट शोग डूवल नेचर, डूवल नेचर, तो जितनी भी पूरी, तुमारी modern atomics की study है, वो इसी डूवल नेचर पर ही base करके करीगी, फिर इसके बाद, heisenberg uncertainty principle, ये भी आगे हम लोग जो pre foundation का, जब advanced level revision होगा इसमें जोड़ते हैं, कि जब कोई particle move करता है, तो या तो आप उसकी position exactly बता सकते हो, या फिर आप उसकी velocity एकदम exactly बता सकते हो, इसको ऐसे समझ लो, एक game खेलते हैं, ये electron move कर रहा है, ये electron move कर रहा है इस तरीके से, अब अगर माली जे electron से कहा जाए कहा पर हो, उसने कहा कि हम यहाँ पर हैं, इस particular point पर हैं, लेकिन जब तक ये बता रहा होगा, तब तक ये कुछ आगे shift हो चुका होगा, फिर इसको बड़े common example से लेते हैं, माली जे कि हम अपने घर जा रहे थे, जैसे ही घर आगे बढ़ने लगे थोड़े देर में, मम्मी का मेरी phone आया, पूछा कि भई शाब तुम कहा हो, हमने कहा कि वो मुंशी पुलिया वो कौन सा ये चुरा है, polytechnic चुराई के पास हैं, वहाँ पे बिल्कुल चुराई के पास हैं, तो का एकदम चुराई कोई पर हो, तो हम के हाँ लगबग लगबग के लगबग से मतलब क्या होता है, कुछ ना कुछ तो error होगा, हाँ मतलब चुराई के इधर थे, जब तक आप से बात करी तब तक उदर आगा, यानि यहाँ पे एक कोई हलका सा error आया, हम exact नहीं थे, तो हमने का हमने होश्यारी लगाई, हमने अगले दिन फिरम जा रहे थे, तिफाक से तभी phone आ गया, और हम से पूछा गया कि कहाँ पर हो, हमने तुरंद गया और बिल्कुल बीच जो चुराई का, पोल था, उसको पकड़ के खड़े होगे, कि मम्मी आज तो बिल्कुल एक दम चुराई पे खड़े हैं, इसमें कोई भी error नहीं है, कहाँ पर आ रहे हो, हमने का घर आ रहे हैं, मम्मी ने का फिर तुम गलत बोल ले हो, अब तुम आ कहा रहे हैं, तुम तो रुख गए माँ पे, आप दोनों चीज एक संग डिफाइंड नहीं कर सकते, अगर कुछ चीज मूव कर रही है, तो continuously अपनी position को change कर रही है, और अगर आप position एक दम fix कर रहे हैं, तो वो चल नहीं रही है, और दोनों को संग में आप करेंगे, तो दोनों में कुछ ना कुछ uncertainty आ जाती है, इसी को बोला जाता है, Heisenberg Uncertainty Principle, इसके बाद इसमें कुछ और आते हैं, quantum number होता है, quantum number ये बताते हैं, अब हम, क्योंकि आज हमरा final day है, तो हम लोग, आपके school level पे हमने discuss कलिया, कुछ advance में, जो हम लोग foundation के regular classes में discuss करते हैं, उन चीजों के बारे में बता दें, कि, जैसे हम लोग quantum number, quantum number क्या होता है, जैसे address है, बहुत हम से पूचा जाए, शाहाब तुम कहा रहते हैं, तो हम बताएंगे, हम गोमती नगर में, इस खंड में, इस मकान number पे रहते हैं, उसी तरी के से electron से पूचा जाता है, तो बताते हैं, मेरा shell ये है, उसका sub shell ये है, उसमें orbital ये है, और मेरा rotation या spin clockwise है, या anti clock है, चार डिजिट होती है, पहली डिजिट बताती है, कि इसका shell क्या है, दूसरी डिजिट बताती है, इसका sub shell क्या है, तीसरी डिजिट बताती है, उसमें orbital कौन सा है, चौते डिजिट बताती है, कि ये clockwise मूफ कर रहा है, कि anti clockwise मूफ कर रहा है, फिर इसमें हम लोग एक पावली exclusive principle भी discuss करते हैं पावली's exclusive principle ये बताता है कि किसी भी atom के दो electron के चारो quantum number कभी भी बराबर नहीं हो सकते कोई ना कोई दोनों में difference होगा जरूर किसी एक atom के दो electron के बीच में आफ बाव principle के बारे में हम लोग इसमें discuss करते हैं बहुत useful हो जाता है बहुत सारी studies के लिए आप बहुत principle शैद आपने कुछ देखा होगा कई बार 1s2, 2s2, 2p6 और 3s1 ये basically sodium का electronic configuration लिखा हुआ ये जो दिख रहा है आपको ये sodium का electronic configuration है और ये spdf type के महाँ पे हम लोग ने बोर में कैसे लिख दिया था लेकिन यहाँ पे देखिए हमने ये पूरी detail देते हैं कि पहले shell के s sub shell में 2 electron है दूसरे shell में total 8 electron है 2 s sub shell में है और 6 आपके p sub shell में है फिर 1 electron तीसरे shell में और तीसरे के भी s sub shell में 1 electron exist करता है हम इस तरीके से यहाँ पे define करते हैं इसको s pdf और यह कैसे बरते हैं आफ बाउ प्रिंस्पल से फिल होते हैं तो atomic number चलते जलते एक दो चीज़े और देख लेते हैं कि atomic number क्या होता है कि number of proton किसी भी atom में कितने proton है वो उसका atomic number कहलाते हैं number of proton present in an atom characterized property इसकी reactive capacity कितना है देखिए जितने number of proton होंगे उतने ही number of electron होंगे अगर वो neutral है जितने proton होंगे उतने ही electron होंगे तो जितने electron होंगे तो फिर electronic configuration आपको पता चल जाएगा जैसे कि two, eight, one अभी हमने sodium का यहां पर लिखा है इससे आपको यह पता चल जाएगा कि इसके valence shell में कितने electron है यह electron को देगा कि electron लेगा यानि इससे आपको इसकी property पता चल जाती है इससे यह पता चलता है कि यह electron donor है और दे रहा है तो कितने electron दे रहा है जितने दे रहा है वो इसकी valence हो जाएगी जितने ले रहा है या वो इसकी valence हो जाएगी तो इसमें अगर electron donate करते हैं तो हम लोग उसको plus से denote करते हैं electron अगर ले रहे होते हैं तो उसको हम लोग minus से represent करते हैं इसको atomic number बोलते हैं तो fundamental property atomic number पर ही based होती है atomic mass क्या होता है atomic mass यह होता है कि proton का number और neutron के number को आपस में जोड़ दो यह इसको बोलते हैं mass number और जो भी mass number आए उसको amu से अगर आप कोगी नहीं सर इसको gram में या kilogram में बताइए तो जो mass number आए उसको amu का जो mass होता है उससे आप multiply कर दीजे तो फिर हो atomic mass के category में आ जाएगा generally हम लोग mass number ही use करते हैं gram में हम लोग उसको use नहीं करते हैं तो number of proton plus neutron ये क्या होगा mass number इसको हम लोग A से denote कर देते हैं और अभी atomic number के लिए क्या बोला था atomic number इसको हम लोग P से denote करते हैं और ये है Z से अगर यहाँ पर आप इसको हटा दीजे पी की जगा यहाँ Z रख दीए atomic number plus number of neutron is equal to atomic mass जैसे अगर आप से कहा जाए अगर आप से कहा जाए कि कोई एक element है उसका कोई X है इसका atomic number जो है वो 11 है और mass number 23 है तो बताइए इसमें electron, proton और neutron कितने हैं यह इसका Z है तो यह तो इसके हो गए, proton यह क्या लिखावा है, A है, A का मतलब proton plus neutron, proton का number तुमें पता है इसमें 23 is equal to 11 plus N, तो N की value कितनी आई, 12Y जितने proton होंगे, जितने proton होंगे, उतने ही electron होंगे यानि electron भी इसमें 11 है, इस तरीके से calculation किया जाता है अगर कहीं पे लिखा है atomic number 11 और 23 तो आप बताऊगे कि सर इसमें electron 11, proton 11, neutron 12 चलिए साब अब आगे हम लोग इसमें बहुत सारी कुछ बाते हैं, जो 11 की हैं लेकिन आप लोग के लिए useful भी है, जब हम लोग कभी आगे मिलते हैं या हमारे जो regular class होते हैं, इसमें इसमें इस चीज़ों को भी incorporate कर लेते हैं, लेकिन मेरा बस चलते चलते आप से इतना है कि जब भी आप करिए, चाहे आप यहां पर पढ़िए, चाहे ना पढ़िए, वो आपके अपने 24 होगी बट मेरा एक suggestion है, यह as a teacher ना होके, as a senior आपको हम suggest कर रहे हैं कि आते ही साती, या coaching में admission लेते ही साती, पहले तो चीज़ यह, एक दोनों को मिलके इसमें effort करना होता है तभी यह चीज़ आगे बढ़ती है, केवल हम सोचें कि हम पढ़ा देंगे और आप कुछ हो जाएंगे, हम कोई भगवान है, ऐसा कुछ भी नहीं हम दोनों को मिलके effort करना पड़ेगा केवल coaching में admission ले लेने से कुछ नहीं होता है, effort आपको भी करना पड़ेगा, effort आपके teacher को भी करना पड़ेगा दूसरी चीज़, ऐसा नहीं है कि आपने बस admission ले लिया और बड़ी-बड़ी high-five बाते पढ़ने लग जाएं, बिलकुल यह मत करिएगा कई बार क्या होता है, कि आदमी सोचता है कि मैंने कोई IIT की coaching pre-foundation में लिया, तो सब basic बाते छोड़ो, सीधे advance बाते करने लग जाओ, सीधे high-five बाते करने हो, ऐसा कभी नहीं होता है जब भी आप start करिए, बिलकुल basic से start करिएगा, और धीरे-धीरे उसको upgrade करिएगा suddenly jump ना करिएगा, step wise आगे बढ़िएगा ये मेरा, आपसे humble request है, suggestion है, बाकी आप खुछ समझदार हैं, अपने एसाफ से सोच सकते हैं बहुत कुछ बताने के लिए था, पता नहीं क्या क्या बताते हैं आपसे, कि वही है कि जिसे अगर किसी का आपको mass निकालना है ये फल आ गए, तो हमने गए जाते जाते एक बात कर ले, जैसे molecular mass अगर आपको निकालना है, एक आप bag ले लिए माल लीजे, उसमें आपने कोई गाजर ले ली, suppose कर लेजे इस गाजरों का जो weight है, वो एक गाजर का weight जो है, वो दो है, और कितनी है, दो है यहाँ पे इसमें कुछ बनाना का weight है, माल लीजे, इसका weight कुछ है, 1 kg है, इसका कुछ अपना weight है, इसका कुछ अपना weight है, इसका कुछ अपना weight है, तो आप से पूचा जाएगा कि total weight कितना सबके weight को जोड़ के, आप final weight बता दो के, इसी तरीके से आता है molecular mass molecular, molecular mass, यह next chapter का कुछ पार्ट है, जैसे अगर आप से कहा जाए, H2SO4 का mass बताईए, तो कैसे आप बताते हो, H का कितना mass है, 1, कितने H होते हैं, 2, plus sulfur का कितना होता है, कितने है sulfur, plus oxygen का कितना है, 16, कितने हैं oxygen, 4, कितना होता है, 2, plus 32, plus 16, 64, कितना आ रहा है, 98 आ रहा है, 98 AMU, यह हमारा next chapter का है, अगर आपको लगे यहाँ पे, तो आप देखेगा, लेकिन दूसरों को देखके, अपनी condition को देखके, यहाँ पे कोई जादू की पुडिया नहीं दी जाने वाली, कि आपने admission लिया और वो पुडिया मिलेगी, और आपका selection हो जाएगा, और आप NTSC और Olympiad qualify होने लग जाएगे, एसा कुछ नहीं है, हम लोग कोई magician नहीं है, gravity हो, और चाहे कोई और institute हो, यहाँ पे दोनों ही लोगो, teacher को और बच्चों को, दोनों को effort करना होता, आप से मेरा केवल एक suggestion है, कि कम से कम अपने लिए इमानदार रहिएगा, आपके लिए माबाब आपकी इतना सब कुछ कर रहे हैं, तो उनके लिए भी आप इमानदार हुएगा, आपकी इतनी उमीद करके, अगर वो आपको यहाँ पे allowed करते हैं पढ़ने के लिए, और आप पढ़ते हैं, मच ओवियसे कि इसमें एक अच्छा खासा अमाउंट इन्वेस्ट होता है, तो इस कोई बर सोचिएगा कि आपके पैरेंट्स ने बड़ी मेहनत से वो पैसा दिया है, पैसे की छोड़ भी दीजे, एक उमीद तो ना तोड़िएगा उनकी, और ये तभी पॉसिबिल होगा कि जब आप और हम लोग मिलके एफर्ट करेंगे, मेरे पढ़ाने से केवल अगर हो रहा होता, तो क्लास में अगर पचास बच्चे हैं, तो पचास सो बच्चों का सेलेक्शन होता, अगर केवल हमारा ये टीचर का केवल रोल होता, रोल तो यहां दोनों लोग का होता है ना, तो जब इस स्टेप पे अगर हम लोग आगे बढ़ें, अगर आप यहां पे आने के लिए सोचिएगा, तो यह सोच के चलिएगा कि हम लोग कोई जादू, कोई ताबीज, कोई मिराकेल, ऐसा कुछ नहीं करते हैं, मेहनत करते हैं और मेहनत करवाते हैं, हर बार, जैसे इस बार भी प्री वांडेशन में भी कुछ बच्चे में नजर आ रहे हैं, हम आखिर तक हम लोग रिवाइज कराते रहें, लेकिन हर बच्चा उसमें नहीं रहा, कुछ बच्चों का स्लेबस अपना कम्प्लीट हो गया, वो जम मन करता था कि चलो आद देख लेते क्या चल दा है क्लास में, आ गया जोईन किया नहीं किया, दुबारा वाले रिविजन तिबारा, आपको पता है जो हमारे यहां पे बच्चे हैं, आपको पता होगा, वी एड रिवाइज फाइफ टाइम नाइन स्लेबस, और वी एड रिवाइज अप्रॉक्स फोल ताइम, आफ्टर कम्प्लीशन अप हमारा टेंद का, टोटल फाइफ टाइम हमने टेंद का स्लेबस किया, और हर स्टेप में कुश्चन की तरीके से, थियोरिकल पार्ट में बच्चों का इंवाल्मेंट, लीडर्शिप आप दा क्लास, हर तरीके से, फिश बॉल एक्टिविटी, तमामों तरीके उसे हम लोग ने रिवाइज किया, लेकिन इसमें जितना भी हुआ, अब आपके लिए अपने करियर के लिए दोनों के लिए सोचेगा, और तब यहाँ पर एड्मिशन लीजेगा, ठीक है, ठैक्यू क्लास, टेक कियर,